Hello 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 everyone, good morning, नमस्कार, सत श्री अकाल। सो कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। I hope you all are very fine at your home. So आज फिर से मैं आप तमाम लोगों के बीच एक छोटी सी कहानी लेके हाजिर हूँ। आप हम सभी लोग जानते हैं कि आज के डेट में पूरी दुनिया जिस क्राइसिस से गुजर रही है, उसने न जाने कितनों के घर उजारे हैं, कितनों के पिता छीने हैं, कितने के भाई, कितनों के माँ, कितनों के बेटे, बहुत सारी चीज़ें हैं, काउंट हम नहीं कर पा सकते हैं कि क्या हुआ नहीं हुआ। तो बस मैं इतना ही कहूँगा कि आज आप हैं, आज मैं हूँ, कल मैं रहूँ ना रहूँ, आप रहें ना रहें, इसलिए अब इस दुनिया में हर दिन को आखिरी ज़िंदगी मान के आप इंजॉय करें, खुश रहें और बेहतरीन काम करते रहें, क्योंकि आज और कल हमारा और आपका लास्ट हो सकता है। इसी बीच मेरे पास एक कहानी है जो मेरे स्टेट की है, बिहार की कहानी है। कहानी को पढ़ने के बाद एक दिल में क्या कहते हैं उसको, मन विदारक कहानी है, दिल में एक मायूसी सी आ जाएगी। कहानी आप सुनेंगे तो आपके दिल में एक मायूसी सी आ जाएगी, रोना सा आ जाएगा कि इस corona ne kya se kya सिखा दिया और वक्त ने किस तरह से करवट ली है कि इंसान को अपनी हकीकत, अपनी वजूद पे याद दिला दिया। हम हमेशा बड़े प्राउड फील करते थे कि खुदा के बनाए गए क्रिएचर्स में से हम बहुत ही इम्पोर्टेंट है। वाकई में हम हैं, बहुत बेहतरीन है, लेकिन हमारे कर्तव्य ने, हमने इतने नेचर के साथ छेड़छाड़ किया कि आज हमारी वजूद ये हो गई है कि हम एक वायरस से नहीं फाइट कर पा रहे हैं। कौन आज है कल नहीं है, हम उसके अनुमान नहीं लगा सकते हैं। उसी सिलसिले में मैंने एक कहानी ऑलरेडी डाला भी था और उसी सिलसिले में आज एक कहानी और डाल रहा हूँ जो दिल को काफ़ी अंदर तक झकझोर देगा कि क्या हो रहा है। देखिए, ये कहानी है पटना जंक्शन की। बेसिकली एक शख्स का नाम है Prabhat kumar। वो नालंदा डिस्ट्रिक्ट है, नालंदा पटना के बाजू में है, नालंदा, नालंदा डिस्ट्रिक्ट के इस्लामपुर के रहने वाले हैं, लेकिन पटना जंक्शन के पास अपनी वो एक छोटी सी हार्डवेयर की दुकान चलाते हैं। उनके और उनकी बीवी में अनबन चल रही थी, तो बीवी हमेशा मायके में रहती है और उनकी एक छोटी सी बेटी थी, सिक्स ईयर ओल्ड, वो उन्हीं के साथ रहते थे। अभी से कुछ दिन पहले उनको थोड़ा सा सर्दी जुकाम हुआ, तो अपने बीवी से बात तो होती नहीं थी तो अपने फ्रेंड सर्कल में वो डिस्कस किए। तो उनके फ्रेंड्स ने सलाह दिया कि आप घर पे रह के आराम करें, जो कि वाकई में वाजिब सलाह था, उसमें कोई दो राय नहीं है। अभी के डेट में बेहतर है कि आप घर पे रह के ही आराम करें। अगर ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है तो, तो जाना ही पड़ेगा आपको हॉस्पिटल, नहीं तो अगर थोड़ी मोटी सर्दी जुकाम है तो बेहतरीन है कि आप किसी परिचित वाले डॉक्टर से कंसल्ट करके घर पे ही आराम करें, अपने आप को आइसोलेट कर ले। तो उन्होंने वैसा ही किया, लेकिन एक छोटी छः साल की बच्ची को कैसे दूर रखते? उस छोटी छः साल की बच्ची को अपने साथ ही रखते थे। लेकिन उनकी तबीयत में सुधार नहीं हुई, दिन ब दिन उनकी तबीयत बिगड़ती गई और एक दिन अचानक वो इस दुनिया से जा चुके थे, बगैर अपने बीवी को कुछ बताए, बगैर अपनी छोटी बच्ची को कुछ बताए, किसी को कुछ नहीं बताए, और वो इस दुनिया को अलविदा कह चुके थे। लेकिन वो छोटी छः साल की बच्ची क्या समझती? छोटी छः साल की बच्ची सर, वो तो ये सोच रही कि पापा की तबीयत सही नहीं है, पापा सो रहे हैं। डेथ हो जाने के बाद उनके मालिक आए, पूछे कि कैसा है, तो बच्ची बोली कि पापा अभी सो रहे हैं। तो उन्होंने मालिक, रूम मालिक जो थे, इंसानियत के नाते बच्ची को कुछ बिस्किट, कुछ फ्रूट दे के चले गए कि तुम यही खा के रहो। बेचारी बच्ची वो खाई भी और अपने फादर के डेड बॉडी के साथ वो रात में सोई भी। देखिए वक्त कहाँ से कहाँ ले जा रहा है। फिर सुबह उठी और अपने फादर के मोबाइल में वो गे ऑनलाइन I think game खेलने लगी। तब तक ये काम, तब तक उनको दुकान से आए हुए तीन या चार दिन हो गया था। तो दोस्तों ने सोचा कि भाई दो तीन दिन से दुकान नहीं खोल रहे हैं, हालचाल ले लेते हैं कि क्या स्थिति है। जब वो फ़ोन किए तो फ़ोन उठाया नहीं। फिर दोबारा फ़ोन किए तो उस छोटी बच्ची ने फ़ोन उठाई और वो बच्ची बोलती है कि पापा अभी सो रहे हैं। सो सो सैड। आप फील करें कि उस बच्ची को कुछ भी नहीं मालूम है। हम्म? और एक वो रिश्ता है जो अनबन के कारण उस बीवी को यहां तक नहीं मालूम है कि उसके हस्बैंड के साथ क्या गुजर रही है और हस्बैंड कहाँ है। हालांकि वो इस दुनिया में नहीं है, ये बात किसी को अभी तक मालूम नहीं है। लेकिन एक थर्ड पार्टी, एक दोस्त अप्रोच करता है जानने के लिए, लेकिन एक बीवी अप्रोच नहीं कर सकती है। आखिर ये ईगो कब तक रखेंगे आप? जब वो बच्ची उठाती है तो पापा उसके जो भी अंकल जो दोस्त थे वो कॉल करके पूछे कि पापा कहाँ है, तो वो बच्ची बोले सो रहे हैं। तो वो बोलते हैं कि बात कराओ। <coughs> फिर बोलते हैं कि पापा सो रहे हैं, तो बोलते हैं कि अच्छा एक काम करो, अपने फ़ोन का कैमरा ऑन करके पापा के पास ले जाओ। जब वो कैमरा ऑन करके पापा के पास ले जाती है तो उसके फ्रेंड दांतों तले उंगलियाँ दबाते हैं कि उनके बॉडी में किसी तरह का कोई मूवमेंट नहीं था। वो समझ गए, समझ चुके हैं, उनके फ्रेंड का नाम था राजेश, वो समझ चुके हैं कि प्रभात अब इस दुनिया में नहीं है। उन्होंने सतर्कता बरती और क्विकली कोरोना हेल्थ डिपार्टमेंट को कॉल किया, प्रशासन आई, बॉडी तब तक डेथ कर चुकी थे। प्रभात इस दुनिया में नहीं थे तो प्रभात की बॉडी को उन्होंने कोरोना प्रोटोकॉल के अंदर या उनके गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग अंतिम संस्कार किया। और अभी भी देखिए, अब मैं नहीं सम, इस बात को नहीं समझ पा रहा हूँ कि दोनों में अनबन हुआ था प्रभात और उनकी वाइफ में, किसकी गलती थी नहीं थी, लेकिन एक छोटी छः साल की बच्ची को अभी भी उस मम्मी ने नहीं लिया है। उस बच्ची को मकान मालिक को सौंपा गया है केयर में कि आप इसका केयर करें। आखिर ये ईगो कब तक चलेगी मेरे दोस्तों? मैं तो अभी बता रहा हूँ कि वक्त बहुत कम है सबके लिए, इसलिए अपना ईगो छोड़ें। जितने भी आपके सगी संबंधी हैं उनसे ज़रूर आप बात करें, क्योंकि इतना तो आप कर सकते हैं। ईगो अपने दिल में ना पालें आप। तो बस इसी सभी सिनेरियो को देखते हुए मेरे पास भी अभी टाइम है, क्योंकि मैं भी वर्क फ्रॉम होम स्टार्ट कर चुका हूँ, ऑफिस हमारी भी बंद चल रही है। तो मैंने एक पोएम लिखा है, बस आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि इसको स्प्रेड करें और ईगो अपने दिल से थोड़े दिन के लिए, एक दो महीने के लिए हटा दें, फिर आप ईगो पाल लें, लेकिन अभी लोगों से जितना ज़्यादा हेल्प हो सके करें। इसी सिलसिले में अपनी एक पर्सनल कहानी बताता हूँ। मेरे पास एक छोटा सा होटल है। दो दिन पहले मेरे बड़े भाई साहब का फ़ोन आया कि अभी दो स्टाफ से भी काम चल सकता है, क्या किया जाए। तो लिटरली मैं आपके सामने और इस घर के अंदर हूँ, जो ट्रूथ बता रहा हूँ, सिर्फ अपनी बड़प्पन नहीं। मैंने उनको इतना ही बोला कि दो स्टाफ से काम चल जाएगा, ठीक है, बाकी स्टाफ की सैलरी आप फिफ्टी परसेंट कर दीजिए, बट हटाइए मत। क्योंकि देखिए मेरे पास जो होटल है वो कोई बड़ी होटल नहीं है, पाँच हज़ार सात हज़ार दिल्ली के साथ बिक्री पिक पॉइंट में हो जाता है। <clears throat> तो मैं फुल सैलरी देने में कैपेबल मैं भी नहीं हूँ। तो मैंने उनको इतना ही बोला कि आप उनको फिफ्टी परसेंट दें, क्योंकि उनका रोजी रोटी हमारे ही बिजनेस से चलता है, समझ रहे हैं। तो आप भी अगर किसी बिजनेस में हैं, कहीं पे जहाँ तक आपसे हेल्प हो सकता है, आप बेझिझक करें इस चीज़ को, ठीक है। चलिए, तो इसी बीच हमने एक पोएम लिखा, उस पोएम को आगे बढ़ाते हैं, सुनते हैं उस पोएम में हमने क्या लिखा है। आज हर कोई खुदा और भगवान को खोज रहा है, आज हर कोई खुदा और भगवान को खोज रहा है, मैं तो इंसान खोज रहा हूँ। आप देखें ना, आज अक्सर लोग न्यूज़ में बोल रहे हैं, चाहे <coughs> डिबेट में आके बोल रहे हैं, हाँ मुझे कोरोना नहीं है, सर्दी सर्दी खांसी जुकाम इसलिए हुआ है कि मेरा वेदर चेंज है, क्योंकि मैं बिहार का रहने वाला अभी यहाँ जम्मू में हूँ, तो थोड़ा सा यहाँ पे क्या होता है कि हवा हमेशा चलती रहती है।
तो देखिए, मैं वही लिख रहा हूँ कि आजकल हर कोई खुदा और भगवान खोज रहा है, मैं इंसान खोज रहा हूँ। देखिए ना, हम इंसानियत के बड़े बड़े डिंगे हाँकते हैं, लेकिन आज लॉकडाउन लगने वाली थी, लगी नहीं है, लॉकडाउन लगने वाली थी, सरसों का तेल का भाव सीधा 200 लीटर हो गया। बताएँ, चीनी का भाव सीधा बढ़ गया, एक गुटके के भाव पाँच रुपये की जगह पच्चीस रुपये ले रहे लोग। तो हम इंसानियत की दुहाई देते हैं, भगवान को गालियाँ बकते हैं कि भगवान कहाँ है, इंसानियत जिंदा नहीं है, लेकिन हम अपने तरफ से फुलफिल नहीं कर सकते। तो वही बता रहा हूँ कि आज हर कोई खुदा और भगवान खोज रहा है, मैं तो इंसान खोज रहा हूँ। जिंदगी और मौत में फासला बस आज और कल का है। <coughs> जिंदगी और मौत में फासला बस आज और कल का है। जिंदगी और मौत में फासला बस आज और कल का हो गया है, न जाने ज़माने को क्या हो गया है। देखिए ना, अभी एक किसी अच्छे पर्सन है जिनका स्टेटस था कि कल जिस चाचा से बात किए वो चाचा ठीक थे और आज वो इस ज़माने में नहीं है। तो देखिए ना, कल और आज का फैसला है। तो ज़िंदगी और मौत में फासला बस कल और आज का है, आज का हो गया है, न जाने ज़माने को क्या हो गया है। बड़ी और बड़ी चमन और चांदनी थी, बड़ी चमन और चांदनी थी इस खूबसूरत ज़माने की, बड़ी चमन और चांदनी थी इस खूबसूरत ज़माने की, न जाने इसकी खूबसूरती को क्या हो गया है, न जाने इसकी खूबसूरती को क्या हो गया है। अब देखें ना, सबकी चॉइस था कि हमारे पास ओडी हो, मर्सिडीज बेंज हो, एक फार्म हाउस हो, बड़ा सा क्राउड मीटिंग हो जहाँ पे लोग हमें इनवाइट करें, उस मीटिंग को हम संबोधित करें, कॉन्फ्रेंस करें। लेकिन आज कह दीजिए कॉन्फ्रेंस है साहब, हाजिर के नहीं सर, वर्चुअल कॉन्फ्रेंस कर देंगे हम, एक छोटा सा कमरा में बंद रहेंगे, घर में बंद रहेंगे। तो एक खूबसूरत दुनिया को आज क्या हो गया, वही है <coughs> कि बड़े चमन और चांदनी थी इस खूबसूरत ज़माने की, न जाने इसकी खूबसूरती को क्या हो गया है। जहाँ जमती थी महफिल, जहाँ जमती थी महफिल, वो आज सुसान हो गया, सुनसान हो गया है। जहाँ जमती थी महफिल वो आज सुन, सुनसान हो गया है। जो कल अपना था वो भी आज पराया हो गया है। जो कल अपना था वो भी आज पराया हो गया है। न जाने इस ज़माने को क्या हो गया है। अब इसका क्या है, पराया कैसे हो गया है, आप देखें ना, कोरोना काल के कारण लोग अपने फादर के, अपने मदर या अपने लोगों के बॉडी का अंतिम संस्कार नहीं कर पा रहे हैं और इंसानियत इतनी गिर चुकी है जिसका आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। जैसे अब एग्जैक्ट मैं लोकेशन भूल रहा हूँ, कहीं पे एक लड़के के फादर की डेथ हो जाती है कोरोना कह के, और कोरोना प्रोटोकॉल के थ्रू उनके बॉडी को शमशान घाट में भेज दिया जाता है। लेकिन लड़का जिद करता है कि नहीं, मैं फादर का अंतिम मुँह देखना चाहता हूँ। जब वहाँ खोला जाता है तो उनके फादर नहीं, एक लेडीज रहती है। क्या ये डॉक्टर को मालूम नहीं था?
एक पटना में एक फादर अपनी बेटी की पोस्टमार्टम लाश को इसलिए छोड़ देती है कि उनके पास दस हज़ार रुपये नहीं है तो इसके लिए भगवान दोषी है। इंसानियत कहाँ है आपकी? तो इसलिए मैं आप तमाम लोगों से गुजारिश करूंगा कि जितना हो सके हम जिस औकात में हैं उसी औकात पे इंसानियत को मदद करें, थोड़ा सा हेल्प करें। अगर आप भगवान की कसम अगर आप हेल्प करेंगे आपको कुछ नहीं होगा। आज बिहार के सबसे बेहतरीन लीडर पप्पू यादव दिन रात हेल्प कर रहे हैं, हो गया कोरोना क्या उनको? बाकी लीडर्स दुम दबा के घर में बैठोगे कोरोना से मैं मर जाऊंगा। तो आप अगर इंसानियत और अच्छे नेक काम करते हैं तो एक कोरोना देने वाले भी ऊपर वाले हैं, तो कोरोना से बचाने वाले भी आपको ऊपर वाले हैं। बहुत मेडिकल साइंस हम चिल्लाते थे कि बहुत डेवलप्ड है, क्या हो गया, लड़ पाए? नहीं लड़ पाए ना। आज क्यों भगवान की दुहाई दे रहे हो? तो इसलिए इंसानियत बचाएं, ज़िंदगी खुद ब खुद बचेगी हमारी। चलिए, वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, हम आपसे नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे कुछ और टॉपिक को लेके। फिलहाल जय हिंद, जय भारत। दुआ करते हैं कि आप तमाम लोग घर पे रहें, सेफ रहें और इंसानियत बचा के रखें। खुदा हाफिज़।